Hello friends, V double I C में अमित कुमार सोनी स्वागत करता हूं। दोस्तों, जो भी मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से नई नई वीडियोस की जानकारी आप लोगों को मिलती रहे। दोस्तों, आज भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण न्यूज़ लेकर के मैं आप लोगों के सामने उपस्थित हुआ हूँ और वो समाचार है शिक्षक भर्ती परीक्षा वर्ग दो में साइंस विद्यार्थियों के लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। हम जानते हैं दोस्तों कि सुशील मेहरा द्वारा एक याचिका दायर की गई थी, जिसमें विज्ञान विषय को प्रथम स्थान पर रखने की मांग की गई थी, जो कि आरटी एक्ट 2009 के अनुसार थी और सरकार द्वारा इसका पालन नहीं किया गया था। पिछले लगभग एक डेढ़ साल से इससे संबंधित पेशियाँ हो रही हैं, जिसमें कई बार शिक्षा अधिकारी जवाब देने के लिए उपस्थित नहीं हुए। उसके बाद में एक और अंतिम आदेश अभी 20 फरवरी को जारी किया गया था, जिसमें कि उनको हलफनामा प्रस्तुत करने के लिए कहा गया शिक्षा विभाग को हाई कोर्ट में। उस शिक्षा विभाग के द्वारा जो हलफनामा प्रस्तुत किया गया उसकी काफ़ी भर्त्सना की जा रही है, काफ़ी आलोचना की जा रही है, क्योंकि उन्होंने इस जिस प्रकार से इस हलफनामे का विवरण प्रस्तुत किया है, जिस प्रकार से इसमें बयान दिया हुआ है, वो बिल्कुल आरटी एक्ट 2009 के विरुद्ध जाता दिखाई दे रहा है। सरकार जो है अपने ही जाल में फंसती हुई नजर आ रही है और इसका परिणाम ये होगा कि 100% विज्ञान ग्रुप के सदस्यों की इसमें जीत होगी और निश्चित रूप से जो कि 50 पद निकल करके सामने आए हैं वो भी आरटीई एक्ट में विज्ञान को पांचवें स्थान पर रखने के कारण, जिसकी वजह से कि पदों की संख्या बहुत कम हुई है, वो निश्चित रूप से बढ़कर काफी संख्या में होने वाली है। दोस्तों, लगभग 2000 के लगभग पद आ सकते हैं। तो दोस्तों, आइए हम बात कर लेते हैं कि क्या तर्क रहा है और क्या याचिकाकर्ता का तर्क है और क्या तर्क दिया है शिक्षा विभाग के अधिकारियों ने। एक एक करके बात कर लेते हैं, कौन पढ़ रहा है भारी, शिक्षा विभाग या फिर याचिकाकर्ता द्वारा लगाई गई याचिका के तथ्य। तो दोस्तों, यदि हम शिक्षा विभाग की बात करें तो उनका कहना है कि आरटीई एक्ट 2009 में विज्ञान विषय को गणित विषय के साथ प्रथम स्थान पर रखा गया है। इसका मतलब यह है कि गणित का विद्यार्थी विज्ञान विषय को पढ़ा पढ़ा सकता है। तो ये कितनी ही विडंबनापूर्ण स्थिति है, कितना बेतुका बयान दिया हुआ है। ये भी तो हो सकता है कि साइंस वाला गणित पढ़ा सकता है। और दूसरी बात, दूसरा तथ्य उनका कहना है कि चूंकि स्नातक स्तर पर स्टूडेंट केमिस्ट्री या रसायन शास्त्र विषय को पढ़ता है और रसायन शास्त्र विषय के पढ़ने के कारण ही वह बायोलॉजी यानी कि विज्ञान विषय को पढ़ा सकता है। तो दोस्तों, देख सकते हैं आप कि कितना बेतुका बयान जो है गवर्नमेंट के द्वारा, इस शिक्षा विभाग के द्वारा दिया गया है। ऐसा प्रतीत होता है कि इनको शिक्षा शास्त्र के बारे में, शिक्षा के बारे में बिल्कुल भी ज्ञान नहीं है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि जो याचिका करता है और जो मेन पॉइंट निकल करके आ रहे हैं, किस प्रकार से और किन तर्कों के माध्यम से ये साइंस विषय की जीत निश्चित रूप से लग रही है, जो कि आगामी 13 मार्च को फाइनल हियरिंग हो जाएगी और वहाँ पर ये रिजल्ट आ जाएगा और 100% विज्ञान विषय की जीत होगी। तो दोस्तों, इसमें पहला तर्क दिया गया है। सबसे पहला तर्क है कि जो इन्होंने सर्कुलर जारी किया है आरटी एक्ट 2009 के अनुसार बिल्कुल भी भर्ती नहीं की जा रही है। दूसरा पॉइंट है कि सरकार के द्वारा जब शिक्षा पात्रता परीक्षा वर्ग दो आयोजित की गई तो वहाँ पर बायोलॉजी के विद्यार्थियों से 20 प्रश्न केमिस्ट्री से पूछे गए, 20 प्रश्न बायोलॉजी से पूछे गए और 20 प्रश्न फिजिक्स से पूछे गए, तो वह बायोलॉजी सब्जेक्ट क्यों नहीं पढ़ा सकता, जबकि मैथ वाले व्यक्ति से या स्टूडेंट से पूरे के पूरे 60 प्रश्न गणित पर ही आधारित थे। तो जब उससे विज्ञान से संबंधित कोई भी प्रश्न इस पात्रता परीक्षा में नहीं पूछा गया तो वह किस आधार पर बायोलॉजी के सब्जेक्ट को पढ़ा सकता है। उसके बाद में तीसरा पॉइंट निकल करके सामने आता है, जो कि शिक्षा विभाग द्वारा ही जारी किया गया एक सर्कुलर है, जिसमें कहा गया था कि विज्ञान का शिक्षक वही होगा जिसमें स्नातक स्तर पर माइक्रोबायोलॉजी अथवा बायोटेक्नोलॉजी, जूलॉजी, बॉटनी व केमिस्ट्री विषय से किया हुआ होगा। और उम्मीदवारों का आरोप है कि कोर्ट ने इस हलफनामे में इन तथ्यों को गलत रूप से प्रस्तुत किया है और गलत रूप से इसको परिभाषित किया है। उसके बाद में अगला पॉइंट है जो कि बहुत ही विशेष और महत्वपूर्ण रूप से जीत दिला सकता है विज्ञान विषय के विद्यार्थियों को 13 मार्च की हियरिंग में या 13 मार्च की फाइनल डिसीजन में, और वो है इसका केमिस्ट्री विषय का वैकल्पिक रूप में होना। उनका याचिकाकर्ता का कहना है कि जो रसायन शास्त्र है वह स्नातक स्तर पर वैकल्पिक विषय के रूप में लिया जाता है, ना कि अनिवार्य विषय के रूप में। गणित विषय के विद्यार्थी रसायन शास्त्र की जगह पर फिजिक्स भी ले सकते हैं या भौतिकी भी ले सकते हैं और कंप्यूटर साइंस भी ले सकते हैं, जो कि अभी अधिकतर लोगों के द्वारा दिया जा रहा है। अब चूँकि गवर्नमेंट का तर्क है कि रसायन शास्त्र वाला ही पढ़ने वाला व्यक्ति भी बायोलॉजी को पढ़ा सकता है, लेकिन चूँकि रसायन शास्त्र एक अनिवार्य विषय नहीं है, वह वैकल्पिक विषय है, इसलिए हम ये नहीं कह सकते कि जो गणित का विद्यार्थी है वो विज्ञान विषय को भी, बायोलॉजी विषय को भी, जिसमें हम बायोलॉजी भी पढ़ते हैं, जिसमें हम जूलॉजी भी पढ़ते हैं, वह इसको पढ़ा सकता है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से याचिकाकर्ता द्वारा दिए गए तर्क गवर्नमेंट द्वारा दिए गए तर्क पर काफी हावी होते हुए नजर आ रहे हैं। तो निश्चित रूप से अगली सुनवाई में ये बिल्कुल फैसले को विज्ञान वर्ग के विद्यार्थियों की तरफ मोड़ देगा और इस भर्ती में एक बहुत ही बड़ा नया मोड़ निकल करके सामने आ सकता है। पचास पर पद मात्र विज्ञान में निकाले गए हैं, ये बढ़कर लगभग 2000 की स्थिति में पहुँचने वाले हैं, क्योंकि जैसे ही पाँचवें स्थान से उठाकर के विज्ञान को पहले स्थान पर रख दिया जाएगा और जहाँ पर कि 140 का नियम था उस नियम से ये बाहर निकल करके आ जाएगा और निश्चित रूप से विज्ञान के सब्जेक्ट कम से कम 2000 के लगभग पोस्ट इस भर्ती में गवर्नमेंट को देना पड़ेगी और इसका परिणाम ये होगा कि मेरिट में आमूलचूल परिवर्तन किया जाएगा। सुशील मेहरा द्वारा ये याचिका लगाई गई थी और काफी लंबे समय तक पेशियाँ चली और गवर्नमेंट के पास किसी भी प्रकार से सही तरह का बयान नहीं ढूंढ रहा, मिल रहा था और उन्होंने अब हलफनामा जल्दबाजी में प्रस्तुत कर दिया है, जिसमें कि काफी कुतर्कपूर्ण विचार उन्होंने रखे हुए हैं, काफी कुतर्क उन्होंने रखे हुए हैं, जो कि अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी मारने जैसी स्थिति है। और निश्चित रूप से गवर्नमेंट इस केस को हारने वाली है और विज्ञान विषय को बहुत बड़ी जीत मिलने वाली है। बिल्कुल स्पष्ट हो रहा है गवर्नमेंट के द्वारा दिए गए तर्कों से और याचिकाकर्ता के द्वारा दिए गए तर्कों से। तो दोस्तों, एक मेरिट सूची में बहुत ही आमूलचूल परिवर्तन होने जा रहा है। तेरह मार्च को फाइनल में निश्चित रूप से 100 परसेंट विज्ञान समूह की जीत होगी और पदों की संख्या फिर से गणना की जाएगी और निश्चित रूप से मेरिट में जो बहुत अच्छे स्थान पर हैं उनकी नियुक्ति प्रक्रिया बिल्कुल फिर से स्टार्ट होगी और तब तक नियुक्ति नहीं दी जाएगी तब तक कि आरटी एक्ट के अनुसार विज्ञान विषय को प्रथम स्थान पर नहीं रखा जाता है। दोस्तों, ये हलफनामा विभाग की ओर से ओआईसी नरसिंहपुर के डीईओ ए के इंगले के द्वारा प्रस्तुत किया गया, जैसा कि आप सब देख सकते हैं। और याचिकाकर्ता की तरफ से जो तर्क दिए गए वो सुशील मेहरा व उनके जो वकील रहे हैं उनके द्वारा दिए गए हैं। दोस्तों, अंत में मैं इतना ही कहूँगा कि संघर्ष ही जीवन है और जब आपने संघर्ष बंद कर दिया तो समझ लो आप हार गए, और यदि संघर्ष करते रहे तो निश्चित रूप से अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लेंगे। और यही स्थिति आज विज्ञान समूह के साथ में है कि वह आज जीतने जा रहा है और निश्चित रूप से उसकी विजय होगी। देर हो सकती है लेकिन किसी भी स्थिति में अंधेर नहीं हो सकता। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।